Good morning student, today I will teach you English, आज हम English learn करने बाले हैं, तो English में आज हम क्या सिखने बाले हैं, देखते हैं, देखिए, पेज नमबर 8 निकाल लिए आप लोग, अब यह आपका जो यह बुक है ना, सकेंड टर्म का है, सकेंड टर्म, पेज नमबर 8, ओके, फर्स्ट टर्म का इलिए हमने कंप् विद एट, ओके, तो इसमें क्या करना है, हमें यह सरकल बने, उसमें लिटा लिखा हुआ है ना, उससे हमें वर्ड बनाना है, वर्ड बनाके यहाँ पर लिखना है, जैसे की, देखो, यहाँ पर एच लिखा है, तो एच से क्या वर्ड बनाएं, चलो देखते हैं, अभी हम यहां पर से क्या लिना है ए और टी तो ए लिखा और टी लिखा तो अभी अभी लेंग करते हैं चलिए ए टी स्वरी ए ए एच एच एटी हैट क्या होता है एच एटी हैट बन गया वर ऐसे ही यह सी है तो यहां हम सी लिखते हैं फिर यहां से ए और टी लेते हैं तो ए और यह टी तो क्या बना वर सी एटी कैट क्या बना सी एटी कैट ओके फिर यह लेस्ट कौन सा लेटर है आर R में भी हमको क्या करना है A और T तो A sorry क्या लिखाए R A और ये T तो R A T RAT ऐसे ये word complete हुआ R A T RAT अब नेक्स्ट कॉंसलेटर है S S A और ये T S A T S अभी नेक्स्ट कॉंसलेटर है B तो B A T BAT B A T BAT ओके अभी नेक्स्ट कॉंसलेटर है F तो ये F A T FAT FAT क्या होता है FAT ये हमने complete किया सबको अच्छे से समझ में आया ऐसे ही हमने ये यहाँ पर word बना के लिखा है ऐसे ही आपको ये book में लिखना है ओके चलिए आपको next कॉंसा है Less level each picture ओके तो देखो यहाँ पर क्या करना है हमें जो ये picture बनी हुई है kisses की picture है ये rat की और यहाँ पर r तो लिखा है पहले से तो हमें ये word complete करना है ओके तो अभी क्या आएगा यहाँ r तो लिखा है अभी यहाँ क्या आएगा a और t r a t r a t rat ओके अभी ये क्या बना है किसी इसकी फिक है mat की तो m a t mat mat ये किसी इसकी फिक है किसी इसकी फिक है bet तो b a t ओके अभी नेट्स किसी इसकी फिक है hat की तो h a t hat ऐसे ही हमने ये complete कर लिया अभी next page है ये आपका homework है आपको ये page complete करना है अपने घर पे तो देखो ये क्या है trace करके later को complete करना ये जो dot बनाए गए है उसको trace करना है और यहाँ पर ये जो later है उसको complete करना है ओके अभी next कौन सा है अभी next है जो ये black देखो ये जो peak बनी है जैसे हमने यहाँ पर किया है वैसे ही यहाँ पर देखो peak बनी है jam की तो यहाँ पर हमें j तो लिखा है अभी यहाँ पर हमें क्या add करना है a और m तो jam ओके ऐसे ही यहाँ पर क्या है d तो दिया गया है फिर यहां पर हमें क्या लिखना ए और एम तो क्या हो गया डैम ओके ऐसे ही हमें यह कंप्लीट करना है ओके थैंक्यू बच्चो